Hello everyone, good morning. कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब ना काफ़ी अच्छे होंगे। तो गाइज़ आज का जो दिन है वो काफ़ी स्पेशल है मेरे लिए, क्योंकि डुग्गू का ना आज फर्स्ट डे है न्यू स्कूल में। तो बस जल्दी जल्दी उठ गई थी सुबह, नहीं तो अभी तक तो जो है ना थोड़ा लेट ही उठना होता था, क्योंकि पूरे दिन जो है घर को थोड़ा सा अरेंज करने में लगी रहती थी, तो फिर सुबह जो है ना थोड़ा लेट ही उठ पाती थी। बट अब जो है क्योंकि स्कूल खुल चुके हैं तो अब तो जो है ना जल्दी उठना पड़ता है। तो आज फर्स्ट डे था तो मैं मतलब एक्साइटेड भी थी और थोड़ा सा नर्वस भी थी डुग्गू को लेकर, बट वही है कि सब कुछ जो है ना अच्छे से हो गया। तो यहाँ पर बस उठकर मैं ना सबसे पहले डुग्गू के नाश्ते वगैरह की तैयारी करी थी, झाड़ू वगैरह मैंने सारी लगा दी थी घर में जो मॉर्निंग वाली होती है। और अभी बस यहाँ के पर जो है ना डुग्गू के नाश्ते और लंच जो कुछ भी आप कहें उसकी तैयारी कर रही थी। तो आज क्योंकि फर्स्ट डे था डुग्गू का, तो मैंने सोचा क्यों ना जो है ना उसके आज फेवरेट जो चीज़ है ना वो दी जाए। तो डुग्गू को पनीर का पराठा काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है, इसलिए मैंने आज पनीर का पराठा ही उसको बनाकर दिया था। तो यहाँ पर जो है ना बस मैं उसके पनीर के पराठे की ही प्रिपरेशन कर रही थी। पनीर का पराठा मैंने बना लिया था। उसके बाद मैं आई थी रूम में। डुग्गू की जो यूनिफॉर्म मिली थी ना, आ, मैंने आपसे शेयर भी किया था, तो उसे वॉश तो कर दिया था मैंने, बट आयरन करने का टाइम मुझे बिल्कुल नहीं मिला था। और आप बेड पर और भी कपड़ों का ढेर देख रहे होंगे, क्योंकि क्या हो रहा है आजकल मेरे साथ, मतलब कपड़े वॉश तो हो रहे हैं बट उनको जो है ना फोल्ड करने का टाइम मुझे बिल्कुल नहीं मिल रहा है। तो इस वजह से जो है ना ढेर लगता ही जा रहा है, जबकि मतलब ये ऐसे ढेर लगा हुआ ना मुझे अच्छा नहीं लगता है। लेकिन जब भी मुझे अभी टाइम मिलेगा ना मैं इसको फोल्ड करके रख दूँगी। तो अभी तो डुग्गू की जो यूनिफॉर्म है ना उसको आयरन कर रही हूँ मैं, क्योंकि जो डुग्गू की यूनिफॉर्म है ना वो कॉटन की है। तो कॉटन के कपड़े आपको पता ही है, अगर मतलब आयरन ना करो ना एक भी बार तो वो अच्छे नहीं लगते, सिकुड़े सिकुड़े से रहते हैं। तो बस यहाँ पर जो है ना डुग्गू की यूनिफॉर्म को मैं अच्छे से आयरन कर रही हूँ। और आयरन करने के बाद अभी डुग्गू गया है नहाने के लिए, उसके पापा उसको शावर दिला रहे हैं। तो मैं यहाँ पर इतना डुग्गू के स्कूल की प्रिपरेशन कर रही हूँ। साथ ही उसकी मैम ने जो है ना मतलब उनके स्कूल ने मेंशन किया था कि आपको जो है बच्चे के साथ एक एक्स्ट्रा कपड़े उसके बैग में देने हैं। तो मैं बस वही जो है फ़ोल्ड कर रही हूँ और डुग्गू के बैग में जो है ना मैं इन कपड़ों को रख दूँगी। तो डुग्गू के बैग में कपड़े रखूँगी और साथ ही उसके स्कूल से कुछ इन्फॉर्मेशन वगैरह हमें देनी थी स्कूल में, तो वो सब भी जो है ना मैं उसकी डायरी वगैरह जो उसे कुछ मिला है, डायरी तो नहीं अभी क्योंकि फ़र्स्ट डे था तो अभी जो है मतलब उसकी जो बुक वगैरह मैं स्कूल में दे रही हूँ, क्योंकि फ़र्स्ट डे उन्होंने बोला था कि बस एक बुक और पेंसिल और इरेज इरेज़र होनी चाहिए। और अभी देखिए डुग्गू को उठाकर मेरे हस्बैंड लाए थे।
तो मैंने बोला ना कि शावर लेने गया था, बट मैं भूल गई थी कि डुग्गू अभी उठा ही नहीं है। तो पहला दिन था ना, तो थोड़ा उठने में बच्चे लेट कर ही रहे थे और मेरे माइंड में ये था जब मैं आयरन कर रही थी कि डुग्गू शावर लेने गया है, बट जब बाहर आई ना तो देखा वो उठा भी नहीं था। तो बस इसी तरह से कुछ माइंड ना मतलब मेरा डिस्टर्ब सा हो रहा था पहले दिन, मतलब थोड़ा सा ये था, घबराहट सी भी हो रही थी। तो यहाँ पर मैंने डुग्गू की जो बुक दी है उस पर उसका नाम वगैरह मेंशन कर दिया है और उसकी बोतल वगैरह पर भी जो है ना नाम मेंशन करके भेजना था। तो अभी देखिए अब डुग्गू जो है शावर लेकर आया है, मैंने नाश्ता वगैरह तो उसके लिए बना ही दिया था और अभी बस उसको मैं यहाँ पर रेडी कर रही हूँ। नई यूनिफॉर्म थी उसकी, तो मैं ना उसको समझा रही थी कि अगर तुम्हें मतलब वॉशरूम जाना पड़े तो इसको कैसे मतलब ओपन करना है जिप वगैरह को, क्योंकि ऐसी यूनिफॉर्म डुग्गू ने पहले नहीं पहनी है। सिर्फ नीचे से मतलब एक शॉर्ट होता था, बट ये ऊपर से जो बिब टाइप होता है ना, ये नहीं था। तो मैं उसको यह मतलब यही समझा रही थी कि अगर वॉशरूम जाना पड़े तो किस तरह से तुम जो है ना जिप वगैरह को ओपन करोगे। तो बस यहाँ पर डुग्गू को रेडी करूँगी और साथ ही जो है ना मेरे घर के काम भी चल रहे हैं। तो मतलब डुग्गू का स्कूल तो था ही, साथ ही साथ जो घर का जो मतलब मुझे थोड़ा सा, थोड़ा क्या अभी तो सारा ही अरेंजमेंट करना है। धीरे धीरे जो है ना मैं सब चीज़ें manage कर रही हूँ। और आप भी सोच रहे होंगे कि इतने दिन हो गए, तो सच में मतलब टू वीक्स हो गए हैं हमें यहाँ आए हुए, बट मेरी समझ में बिल्कुल भी नहीं आ रहा है कि चीज़ें क्यों नहीं हो पा रही हैं। इस बार सेटल समझ में नहीं आ रहा है, क्योंकि एक तो जो हमने सामान मंगाया था ना ऑनलाइन, उसे आने में थोड़ा लेट हो गया, जिसकी वजह से और चीज़ें भी लेट होती चली गई। बीच में कहीं दो से तीन दिन हमें जाना भी पड़ गया, तो जिस वजह से मतलब जब कहीं जाना होता है तो उस दिन तो आप कुछ कर ही नहीं सकते हैं। तो इस वजह से जो है ना काम थोड़ा डिले होता जा रहा है। बट मैं कोशिश कर रही हूँ कि जितनी जल्दी जो है ना मैं अपने रूटीन में वापस आ सकूँ, आप सबको अच्छे अच्छे व्लॉग दे सकूँ, अपने घर का टूर और मतलब सब जगह का टूर दे सकूँ। तो कोशिश यही चल रही है कि जल्दी से जल्दी सब कुछ हो जाए। थोड़ा सा पेशेंस जो है ना आपको भी रखना पड़ेगा। तो अभी बस इसी वजह से जो है ना रेगुलर मेरे व्लॉग्स भी नहीं आ पा रहे हैं। तो बस देखिए यहाँ पर जो है ना डुग्गू को मैं छोड़कर आ गई थी नीचे, उसकी बस आ गई थी और फिर मैं बस लग गई थी अपने किचन वगैरह के कामों को करने में, क्योंकि मुझे आज ना थोड़ा सा किचन का अरेंजमेंट करना था। आ, तो मैं ना यही सोच रही थी कि पहले जो है ना नाश्ता वगैरह का जितना भी काम है, यूटेंसिल वगैरह है, उन सबको जो है ना वॉश करके रख देती हूँ। तो फिर जो है ना मतलब मैं धीरे धीरे जो है किचन के जो और काम है जो मुझको आज मतलब अरेंज करना है सामान, उसको मैं करती रहूँगी। तो बस यहाँ पर जो है ना सुबह के जो भी नाश्ते वगैरह के यूटेंसिल थे उनको मैंने क्लीन कर दिया है और इनको क्लीन करने के बाद जो है मैं सीधा बस किचन के जो है अरेंजमेंट में लग गई थी। मैंने क्रॉकरी जो अरेंज की थी वो तो आपके साथ शेयर ही की थी, बट आज मैं दूसरा वाला पोर्शन अरेंज कर रही हूँ जिसमें मतलब जैसे मसाला बॉक्स हो गया, दाल के बॉक्स हो गए और भी किचन में बहुत छोटी मोटी चीज़ें होती हैं जिनको अरेंज करना था। तो वही सब जो है ना मैं आज इस व्लॉग में आपके साथ शेयर कर रही हूँ।
तो अभी जैसा कि मैंने आपको बताया था कि इस किचन में जो है मतलब किचन तो ये मेरी गुड़गांव वाली से बड़ी है, बट उसमें जो है क्या है वुडन वर्क काफ़ी ज़्यादा था, ऊपर तक था, तो इसलिए मुझे उसमें कभी सामान रखने की दिक्कत नहीं हुई। बट इसमें जो वुडन वर्क है ना वो ज़्यादा नहीं है और मतलब इस टाइप से नहीं है कि ज़्यादा चीज़ें जो है आप अपने अच्छे से रख सको। तो इसलिए बस कुछ चीज़ों को जो है ना मैं जुगाड़ करके रख रही हूँ, वो तो आपके साथ शेयर करती ही रहूँगी। तो अभी जो ये मेरे ये वाला जो पोर्शन है ना, इसको मैं बना रही हूँ अपना स्पाइस वाला पोर्शन। इसमें मेरे सारे स्पाइस रहेंगे, चाहे वो खड़े हों या पिसे हुए हों। तो यहाँ पर बस मैं सबसे पहले जो थोड़ी सी बड़ी बोतल है ना उनको पीछे रख रही हूँ। एक मैंने लकड़ी की फट्टी सी रख दी है उसके ऊपर, जिससे कि वो थोड़ा सा दिखाई देती रहें। और उसके बाद जो है ना मैं जो भी मतलब छोटी छोटी बोतल्स हैं मेरी, जैसे हल्दी की, कश्मीरी मिर्च और धनिया पाउडर वगैरह की, वो मैं रख रही हूँ। तो आ, मैंने ना क्या किया है, सारी बोतल्स को जो है खाली करके वॉश नहीं किया है अभी, क्योंकि अगर मैं सारी बोतल्स को जो है ना एक साथ खाली करके वॉश करने लगती तो बहुत कुछ फैल जाता, आ, मतलब शायद मुझे और डबल टाइम लगता सब चीज़ें अरेंज करने में। तो मैंने क्या सोचा है, जो चीज़ें मतलब मेरी जो बोतल फुल है ना, मैं उनको कोलिन की और कपड़े की हेल्प से क्लीन करके रख रही हूँ। जब वो खाली होती जाएंगी ना आगे कभी, तो मैं उनको तब वॉश कर लूँगी, और जो खाली हैं मैं उनको आज ही वॉश कर दूँगी। तो इस तरह से जो है ना काम को कर रही हूँ। तब भी मतलब मैं काफ़ी मतलब <clears throat> manage करके चलना चाह रही हूँ, बट फिर भी जो है ना मतलब आ, काम ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहा है। बट कोई नहीं, आ, मुझे लगता है एक वीक में वो ना सब कुछ सेट हो जाएगा, मेरी यही कोशिश है। तो यहाँ पर बस किचन का कुछ सामान था, और मतलब एक मेरे साथ ये हो ये रहा है, जैसा आप अभी देख रहे हैं कि मैंने इस वाली रैक में ना अपने जो छोटे कप होते हैं वो रखे थे, बट फिर वो ना मुझे वहाँ पर सही नहीं लगा उनका अरेंजमेंट, तो मैंने फिर से उनको हटाकर उनके प्लेस पर रख दिया। और फिर मैंने इस वाली कैबिनेट जो मतलब ये स्लाइडर है इसको अलग तरह से अरेंज किया। तो मतलब मेरे साथ ये भी हो रहा है, मैं एक चीज़ अरेंज करती हूँ बट जब मुझे उसकी सेटिंग अच्छी नहीं लगती है तो मैं फिर उसको चेंज करती हूँ। तो मेरे हस्बैंड यही बोल रहे थे कि तुम्हें जो ये ज़्यादा टाइम लग रहा है ना वो इसीलिए लग रहा है क्योंकि तुम जो है ना मतलब बहुत बारीकी से काम कर रही हो। अभी तो मतलब थोड़ा कर मतलब जल्दी जल्दी कर लो और बाद में जो है ना जहाँ तुम्हें चेंज करना हो चेंज करते रहना। बट वही है, जब तक कोई चीज़ मन को अच्छी नहीं लगती है ना तो फिर उसको अरेंज करने का भी कोई मतलब नहीं होता है। तो वही सब कुछ जो है ना मेरे साथ भी हो रहा है। तो यहाँ पर मैंने जैसे कि बोला था जो भी जार खाली थे ना मैं उनको वॉश करके रख रही हूँ। तो यहाँ पर मेरे कांच के जो ये बड़े वाले जार थे ना ये काफ़ी सारे खाली हो गए थे, तो इनको जो है ना मैं अभी वॉश करके रख दूँगी। अभी वॉश करके रख दूँगी तो जब तक मतलब डुग्गू आएगा school से और मैं लंच वगैरह कर लूँगी ना, ये अच्छे से सूख जाएंगे।
उसके बाद जो है ना मैं इनको अरेंज करके रख दूँगी, जो भी इनमें फिल करना होगा वो फिल कर दूँगी और अपनी जो किचन है उसे थोड़ा सा ऑर्गेनाइज़ कर लूँगी। तो यही सब कुछ आज का प्लान था मेरा। और देखिए अभी जो है ना वन थर्टी हो गए थे दोपहर के, डुग्गू आ चुका था और मतलब मैं ना सुबह से यही सोच रही थी कि पता नहीं उसका जो रिएक्शन होगा वो कैसा होगा नए स्कूल, बट वो बहुत ज़्यादा खुश था। मैंने आपसे लास्ट व्लॉग में भी शेयर किया था कि हमने कैम्ब्रिज में कराया है डुग्गू का, तो उसमें जो है ना एक्टिविटी ज़्यादा होती है और डुग्गू को एक्टिविटी करना ना काफ़ी ज़्यादा पसंद है। तो आज उसकी मैम ने कुछ एक्टिविटी ही कराई थी तो वो काफ़ी ज़्यादा खुश था। तो मतलब मुझे भी थोड़ी सी तसल्ली थी कि चलो नए स्कूल में जो है एडजस्ट होने में उसे टाइम नहीं लगेगा। तो बस उसकी यहाँ पर बुक वगैरह मैं चेक कर रही थी, उसकी मैम ने कुछ नोट्स वगैरह दिए थे लिख कर, तो वही सब कुछ चेक कर रही थी। और आप देख रहे होंगे ना यहाँ पर मेरा एक ऑर्गेनाइज़र भी रखा हुआ है जो कि अभी थोड़ी देर पहले ही आया था, तो मुझे टाइम नहीं मिला इसको असेंबल करने का, तो अभी ये यहीं पर पड़ा था, इसको मैं थोड़ी देर में असेंबल करूँगी। उसके बाद जो है डुग्गू ने मतलब हम तीनों ने ही लंच कर लिया था और लंच के जो यूटेंसिल वगैरह थे वो भी मैंने क्लीन कर लिए थे। और मैं फिर यहाँ पर जो मैंने ये जार वगैरह क्लीन किए थे ना मॉर्निंग में, वो सूख गए थे अच्छे से, तो मैं यहाँ पर बस इनको आ गई थी फिल करने। तो जिस जिस जार में मुझे जो जो चीज़ें फिल करनी है ना वो मैं यहाँ पर कर रही हूँ। और छोटे बड़े सारे जार थे यहाँ पर, मसाले के भी थे। मतलब मैंने आपसे बोला ना कि जो खाली थे वो मैंने वॉश कर दिए थे, जो अभी खाली नहीं थे उनको मैंने कोलिन की हेल्प से क्लीन करके रख दिया था। तो अभी बस ये जो मेरे कांच वाले जार आप देख रहे हैं ना, इनमें मोस्टली मेरे नाश्ता वाला जो भी सामान होता है ना वो रखा रहता है। जैसे वर्मीसेली हो गई, सूजी हो गई, पास्ता हो गया और दलिया वगैरह, ये सब रखती हूँ मैं। तो बस उनमें जो जो चीज़ें मेरे पास थी वो मैं फिल करती जा रही थी और जो मतलब जो खाली रह गए थे उनमें जो भी आगे सामान आएगा वो मैं फिल करती चली जाऊँगी। और उसके साथ ही मेरे पास कुछ और एक्स्ट्रा कांच के जार थे जिनमें कि मैं अपनी वो होती है ना नमकीन बिस्किट वो फिल करती हूँ, तो उनको भी जो है ना मैं आगे फिल कर दूँगी। देखिए यहाँ पर नमकीन और मैं फिल कर रही थी और ये इतनी ज़्यादा बिखरने लगी थी ना क्योंकि मेरा हाथ उल्टा पड़ रहा था इधर से। तो बस ये सब चीज़ें भी जो है ना मैंने फिल कर ली थी और फिर मुझे इनको जहाँ पर अरेंज करना था ना मैं वहाँ पर इनको अरेंज कर दूँगी। तो मैंने मतलब नाश्ता वाला सेक्शन जो है ये वाला बनाया था, इसमें मतलब जो नाश्ते के लिए चीज़ें हैं वो भी थी और नमकीन बिस्किट भी जो है ना मैंने इसी में अरेंज किए थे। और आप देखिए यहाँ पर फिर से जो है ना मैंने सेटिंग चेंज कर दी थी और एक बार तो मतलब ये की थी मैंने और इसके बाद भी एक बार मैंने और की थी सेटिंग चेंज, मतलब तीन बार में जो है ना मेरी इस वाले पोर्शन की सेटिंग हो पाई थी। वो इसलिए क्योंकि आप देख रहे होंगे ना नमकीन बिस्किट के जार आगे रखे हैं तो फिर पीछे वाली चीज़ें दिखाई नहीं दे रही हैं, तो इसलिए मैंने उनको फिर से चेंज कर दिया था। वो आप मेरे किसी भी व्लॉग में मैं आपके साथ शेयर करूँगी किस तरह से अरेंज किया है।
और उसके बाद मैं बता रहा था कि ये ऑर्गेनाइज़र मैंने मंगाया था, तो इसको भी जो है ना मैं, मैंने ये मंगाया अपने बाथरूम के लिए, क्योंकि अगर आप मेरे मतलब पहले से मुझे देखते हैं तो आपको पता होगा मेरे पहले वाले घर में जो सिंक वॉश बेसिन होता है ना कि उसके नीचे काफ़ी बड़ी कबर्ड बनी हुई थी, तो मेरा सारा सामान किचन वो सॉरी बाथरूम से रिलेटेड उसी में रहता था, बट यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है। तो मैंने उसके लिए ये ऑर्गेनाइज़र मंगाया, तो जितना भी मेरा मतलब बाथरूम से रिलेटेड सामान है वो मैं यहाँ पर इसमें स्टोर कर दूँगी। और मतलब मुझे आइडिया नहीं था कि मेरे जो वॉश बेसिन के नीचे है वो थ्री ड्रोर वाला आएगा कि फोर ड्रोर वाला, तो मैंने इसलिए पहले थ्री ड्रोर वाला ही मंगाया, बट फोर ड्रोर वाला भी उसमें आसानी से आ जाता, बट चलो कोई नहीं, अब तो ये आ गया था तो मैंने इसमें ही अपनी सारी चीज़ें अरेंज करके रख दी थी। और ये सब चीज़ें तो मतलब मैं आपको दिखाती ही रहूँगी, जैसे जैसे भी मैं अपने घर को अरेंज कर रही हूँ जो भी, वो आपके साथ जो है ना धीरे धीरे सब शेयर करती रहूँगी। आई होप आपको अच्छा लगेगा। तो यहाँ पर डुग्गू भी जो है ना मेरी थोड़ी सी हेल्प करने के लिए आ गया था। सारी चीज़ें अरेंज कर दी। अरेंज करने के बाद जो है मैं इसको रख दूँगी बा-, उसमें बाथरूम में, और फिर अपने अगले कामों के लिए मैं बढ़ूँगी। तो वो सब अरेंज करने के बाद मैं आ गई थी किचन में फिर से, क्योंकि दूध और चाय का टाइम हो गया था। तो डुग्गू के लिए दूध कर रही हूँ, अपने लिए चाय बनाऊँगी। तो आ, मतलब मैं ना धीरे धीरे घर को अरेंज कर रही हूँ और कोशिश यही है कि मतलब सब कुछ अच्छे से अरेंज हो जाए, टाइम थोड़ा लगे बट मतलब मन को थोड़ी सी तसल्ली रहे, तो इसी कोशिश में थी। और आज वैसे भी school का पहला दिन था ना, तो मतलब सब चीज़ें थोड़ा सा मेरी मतलब अलग ही तरह का थोड़ा सा रूटीन था, क्योंकि इस रूटीन में काफ़ी दिन बाद आई थी मैं, लगभग एक डेढ़ महीने बाद। तो क्योंकि डुग्गू की छुट्टी जो है ना होली के बाद से ही हो गई थी, तो इसलिए थोड़ा टाइम मतलब लगा आज मुझे काम करने में। और फिर उसके बाद हम इवनिंग में चले गए थे आ, कुछ सामान लेने जो कि डुग्गू के school में मंगाया गया था, और घर के घर में भी मतलब चीज़ों की ज़रूरत थी, तो हम वो सब लेने गए थे। और अभी जो है ना मेरे कुछ व्यूअर हैं जो कमेंट कर रहे थे कि दीदी अपनी सोसाइटी का जो है ना बाहर से व्यू दिखाइए। तो दिन में तो मुझे शूट करना याद नहीं रहा, बट मैंने नाइट का शूट किया है, तो इसलिए आपके साथ शेयर कर रही हूँ। हमारे मतलब फ्लैट के जस्ट नीचे ही पार्क है जहाँ पर डुग्गू पूरे दिन खेलता है। तो इस फ्लैट को लेने का हमारा मेन जो वो था ये भी था कि डुग्गू यहाँ पर काफ़ी अच्छे से प्ले कर पाएगा। तो बस गाइस आई होप आपको जो है मेरा आज का व्लॉग भी अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और हो सके तो शेयर भी कीजिएगा। तो मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, बाय बाय।